Hello kids, today we are making apple with the help of crumpled paper. Yes, crumpled paper. उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक sheet जो की white होगे और एक outline बनाएंगे हम apple की. देखिए यहाँ पे मैं draw कर रहे हैं, curve line यूज करते हुए. आप चाहें तो अपने बड़ों से भी इसे draw करवा सकते हैं, या dotted line बनवा सकते हैं, और आप उसको फिर trace कर सकते हैं. यह apple draw हो गया है, साथ में leave, यहाँ पे मैं kite paper यूज कर रहे हूँ, आप चाहें तो कोई और पतला paper यूज कर सकते हैं, इनको मैंने small pieces में cut कर लिया है. यहाँ पे मैंने जो pieces रखे हैं, वो लगभग equal रखे हैं, अब इनको मैं crumple कर रही हूँ, यह देखिए, बहुत ही easy activity है, simple हमें papers को मोरना है, किसी भी तरीके से, लेकिन उसकी ball बननी चाहिए, यह ध्यान रखना है, यह देखिए, बहुत ही आसान activity है, इस activity को करने से, आपके finger muscles strong होते हैं, and hand eye coordination भी develop होता है, चलिए यह देखिए, balls ready हो गए हैं, अब यहाँ पे मैं फैवी कॉल apply कर रही हूँ, apple की outline के अंदर, यहाँ मैं fast forward करके दिखा रही हूँ, इसलिए आप ध्यान रखना कि आप ये activity fast न करें, अब एक एक पेपर की ball को, जो कि हमने crumple की हुई है, उठाना है, और stick करती हुई, थोड़ा थोड़ा दबाती जाना है, बहुत ही light प्रेस करना है, ज्यादा जोर से प्रेस नहीं करना है, पहले मैं outline पे balls लगा रही हूँ, एक बार outline पे लगा लेने से, ये काम easy हो जाता है, अब मैं अंदर की side, पेपर की ball से stick कर रही हूँ, जहां पे मैं आपको fast forward करके दिखा रही हूँ, तो इसलिए ध्यान रखना, आप इस activity को दीरे दीरे करेंगे, ये देखिए, red apple ready हो रहा है, वाव, beautiful, अब इसके बाद leaf में करेंगे हम, लेकिन उससे पहले stock को मैं brown sketch pen से draw कर रही हूँ, चलिए अब leaf की बारी सबसे पहले blue apply करेंगे, और फिर green color की crumpled paper की balls को हम stick करेंगे, पहले outline की तरफ stick करेंगे, फिर beach में, और ये देखिए, leaf भी ready हो गई है, पूरा apple बन के तैयार है, I will write the spelling of apple, A-P-P-L-E, apple, Now kids, it's your turn, bye-bye.